नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। देख रहे हैं 20 फरवरी को जन्म पाए लोगों के लिए पूरे वर्ष का हाल बात कर रहे हैं आयुष्मान भव का। जी हाँ, आज दिनांक 20 फरवरी को पैदा हुए लोगों के लिए पूरे वर्ष का हाल लेकर के मैं हाजिर होता हूं। पूरा साल आपका कैसा बीतेगा, 20 फरवरी आपके लिए कितना शुभ है, मतलब ये समझ लीजिए कि आज का दिन और आज सुबह सूर्योदय के समय जो ग्रहों की स्थिति थी उसने कंप्लीटली निर्धारित कर दिया कि पूरे साल आप कैसे रहने वाले हैं। पढ़ाई लिखाई सब कुछ एक साथ, बड़ी चीज है, बहुत बड़ी चीज है, है ना। तो चलिए शुरुआत करते हैं। और हाँ, आज जिनकी शादी की सालगिरह है, 20 फरवरी को जिनकी शादी की सालगिरह है, उनके लिए भी हमारी तरफ से बहुत सारी शुभकामनाएं और बहुत बहुत सारा प्यार। उपाय आपके लिए भी है, लेकिन पहले हम चर्चा करेंगे कि आज पैदा हुए लोगों के लिए पढ़ाई कैसी जाएगी। 20 फरवरी को पैदा अगर आप हुए हैं तो उत्तराषाढ़ और पूर्वाषाढ़ दो दो नक्षत्रों में आज चंद्रमा का वर्षफल आपके लिए बहुत सारे आयाम खोलेगा। आप देखेंगे कि दो मानसिकता आपकी आज निर्धारित हुई और पूरे साल चलती रहेगी। शिक्षा के मामले में एक निर्णय पर आप आना आपके लिए बहुत मुश्किल होगा। अब भैया एग्जाम, बोर्ड का एग्जाम, ये मुश्किलें और पैदा करता है। बोर्ड के एग्जाम के लिए और मुश्किल होगी, क्योंकि जब जब उत्तर आप सोचेंगे, आंसर सोचेंगे, तो दो दो आंसर याद आएंगे, ये हो सकता है, ये हो सकता है। कंफ्यूजन होगा कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स में जो जुलाई के बाद आप देंगे, उसमें आपको कई तरह की समस्याएं आ सकती हैं। तो कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स की तैयारी करने वालों के लिए मैं और हिदायत दूंगा कि बहुत सोच समझ करके फैसला लीजिएगा, करना क्या है। बहुत अच्छी स्थिति नहीं है, कई सारे रास्ते, कई सारी दिक्कतें, कई सारी परेशानियां खुल सकती हैं। रिजल्ट थोड़ा सा निगेटिव हो रहा है, लेकिन आपको मायूस होने की आवश्यकता नहीं है। आपके हाथ में मेहनत है, आप जी जान लगाकर मेहनत करिए, बस मैं यही सलाह दूंगा। कर्मण्येवाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचन। वर्ष के अंत तक आते आते थोड़ी सी स्थिति सामान्य होने लग जाएगी और जनवरी पढ़ाई के मामले में बहुत अच्छी जाएगी। व्यापार, 20 फरवरी को पैदा हुए लोगों के लिए बिजनेस थोड़ा सा टफ रहेगा। व्यापारिक दृष्टिकोण से नुकसान हो सकता है। व्यापार में कुछ ऐसी स्थिति आ सकती है जो आपके लिए परेशानी का सबब बने।
लास्ट होते होते थोड़ा सा ठीक होगा, लेकिन फिर भी आपको संभालने की आवश्यकता है। शुरुआत में कहीं पैसा आपका ब्लॉक होगा तो अप्रैल मई तक आ सकता है, अप्रैल मई तक पैसा आपका आ जाएगा। और जून जुलाई ये टाइम व्यापारिक दृष्टिकोण से बाहर से कुछ निवेशक लाने का है। अगस्त सितंबर रुके धन की प्राप्ति, अक्टूबर नवंबर नया वेंचर शुरू कर सकते हैं। दिसंबर में फिर आपको धन मिलेगा। जनवरी थोड़ा सा नुकसान दे सकता है। प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए मार्च में प्रमोशन के चांसेस हैं। मई बहुत अच्छा रहेगा, बॉस चेंज हो जाएगा। जुलाई अगस्त थोड़ा सा मुश्किल बीतेगी। सितंबर अक्टूबर में विदेश जा सकते हैं। नवंबर दिसंबर रुके धन की प्राप्ति होगी, शादी फाइनल हो जाएगी। गवर्नमेंट सेक्टर आपके लिए मुश्किलें हल हो रही हैं। सरकारी क्षेत्र वालों के लिए किसी तरह से तनाव की स्थिति नहीं है। सरकारी क्षेत्र में कुछ बहुत संकेत अच्छे दे, दे रहा है। सरकारी क्षेत्र में आप पर लोगों का भरोसा बढ़ेगा और ये आप समझ लीजिए कि कुछ बहुत बड़ा करने जा रहे हैं और यही आपके लिए एक अच्छा संकेत दे रहा है। सरकारी क्षेत्र में आउट ऑफ टर्न प्रमोशन के चांसेस सितंबर अक्टूबर में होंगे। नवंबर दिसंबर मनचाहे स्थानांतरण की संभावना फिर से बन रही है। जनवरी फरवरी ये समय 2021 का शादी जो गवर्नमेंट जॉब में है और विवाह नहीं हुआ है उनके लिए है। चर्चा कर लेते हैं कि जो सरकारी नौकरी वाले हैं वो वाहन का सुख भी ले सकते हैं। पूछिए कब? अप्रैल और जुलाई में। मकान में भी निवेश करने के लिए 100 बार सोचिएगा, एक बार कुंडली जरूर दिखा लीजिएगा। दाम्पत्य जीवन दिनांक 20 फरवरी को पैदा हुए लोगों के लिए मैरिड लाइफ कई तरह के सौगात लेकर के आ रहा है। मैरिड लाइफ में कहीं एक ऐसी दिक्कत नहीं आएगी जिसको कहीं से मुश्किल में आपको डाले। अप्रैल मई में बच्चे का आगमन संभव है। आप गर्भाधान संस्कार के लिए भी प्लान कर सकते हैं। यही आपके लिए सब कुछ यूनिक बना रहा है, सब कुछ यूनिक बना रहा है। आप पर कुछ ऐसी भी स्थिति आ सकती है जो आपके लिए अचानक परेशानी का कारण बन जाए मैरिड लाइफ में, लेकिन सितंबर के बाद अक्टूबर कोई सेंध लगाएगा मैरिड लाइफ में। नवंबर दिसंबर बेहतरीन है, नवंबर दिसंबर में दिक्कत नहीं आएगी। जनवरी कहीं घूमने टहलने का कार्यक्रम बन सकता है, जबरदस्त आनंद रहेगा, जबरदस्त आनंद रहेगा।
एक और बात लव लाइफ के बारे में, लव लाइफ 20 फरवरी को पैदा हुए लोगों के लिए शादी की सौगात जुलाई में ला पाएगा। इस बीच में कई बार उठा पटक उतार चढ़ाव देखने को मिलेगा। मई बहुत टफ बीतेगा, जून फिर भी ठीक रहेगा, लेकिन सितंबर आते आते, जुलाई सितंबर आते आते शादी की बात हो जाएगी। पूरा वर्ष बाकी अच्छा बीतेगा, कोई परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। स्वास्थ्य के मामले में आंख और बैक से परेशान होंगे, माइग्रेन की समस्या रहेगी, थोड़ा सा लो फील करेंगे इस वर्ष। और कुछ ऐसी स्थिति भी आ सकती है कि जैसे किसी ने जानबूझ करके आपको परेशान करने के लिहाज से किया है। घर में भी दवाओं का खर्च बढ़ेगा। मतलब ऐसे लोग जो 20 फरवरी को पैदा हुए हैं, इनके घर में बीमारियां इस वर्ष ज़्यादा आ रही हैं। चोट आदि के लिए मैं आपको मई और अगस्त में आगाह कर रहा हूं। अक्टूबर भी थोड़ा सा सावधान रहिएगा। उपाय आपके लिए सिर्फ एक है, कोई ज़रूरतमंद को एक, सिर्फ एक ज़रूरतमंद को वस्त्र का उपहार दीजिएगा और 3 तुलसी के पौधे कहीं पब्लिक प्लेस पे लगा दीजिएगा। ये आपको ध्यान देना है। और आज जिनकी शादी की सालगिरह है, 3 लोगों को दवा का दान करके 3 बच्चों को खाना खिला दें। फिनिश। बहुत बहुत शुक्रिया। और हाँ, आज अंतिम दिन है भैया। अगर आपकी शादी नहीं हुई है या आपके किसी परिचित की शादी नहीं हुई है, लड़का लड़की दोनों, तो आज रजिस्ट्रेशन करवाइए। कल महाशिवरात्रि के रात में अभिषेक और एक गजब का यज्ञ करवाने जा रहा हूं, मिलेगा नहीं कहीं, देख लीजिएगा, दिखाएंगे हम आपको इंडिविजुअल। जल्दी से रजिस्ट्रेशन करवा लीजिए, जल्दी से। कैसे कराना रजिस्ट्रेशन? बस लिखिए शिवरात्रि यज्ञ और भेज दीजिए nine five six zero double four seven triple zero पर। Thank you so much. नमस्कार, श्री राधे।